Hello viewers, welcome to Eha National. Doctor के निग्लिजेंस की वजह से एक मरीज की मौत हो जाती है। अब उन्हें उनको रिटर्न मुआवजा भी भरना पड़ेगा। दरअसल ये मामला क्या है, हम इसे पूरा तरीके से जानेंगे, पर इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दरअसल हैदराबाद के बंजारा हिल्स में एक हॉस्पिटल में एक मरीज की मौत हो गई, वो भी सिर्फ डॉक्टर के निग्लिजेंस की वजह से। इसमें डॉक्टर ने उन्हें ऑपरेशन थिएटर के अंदर जब वो ले जाते हैं, उसके बाद ऑपरेशन वहाँ पे फेल हो जाता है और इस बात की कुछ भनक भी वो उनके फैमिली वालों को नहीं देते और बस बाहर आके ये कह देते कि आपके पेशेंट की मौत हो गई। दरअसल जनार्दन रेड्डी नाम के जो मरीज़ थे ये वरंगल से है और इन्हें कार्डियक इश्यूज थे। इनके कार्डियक इश्यूज़ के चलते जब उन्होंने वरंगल के हॉस्पिटल में अपना चेकअप कराया तो वहाँ पे डॉक्टर्स ने उनको बताया था कि आप हैदराबाद जाइए, वहाँ पे आपका ट्रीटमेंट होगा और वहाँ पे आपको बड़े हॉस्पिटल में दिखाना पड़ेगा। तो जब वो हैदराबाद आए तो यहाँ के बंजारा हॉस्पिटल के एक अस्पताल में उन्होंने अपना चेकअप कराया तो वहाँ पे उनको अर्जेंटली ऑपरेशन करने की सलाह दी गई थी और ये भी बताया था कि ये ऑपरेशन के बाद में वो 98% क्योर हो जाएंगे और उनके फैमिली वालों को ये बताया था कि इसमें उनके जल्दी रिकवर होने के चांसेस है, ये ऑपरेशन करना उनके लिए ज़्यादा सेफ रहेगा। वैसे बता दूं, इस ऑपरेशन का नाम था मिनिमली इन्वेसिव cardiac सर्जरी, जिसके करने के बाद उन्होंने बताया था कि पेशेंट पूरी तरीके से ठीक हो जाएंगे, 98% तक वो ठीक हो जाएंगे। वैसे बता दूं कि जो ओपन हार्ट सर्जरी होती है उससे MICS Surgery ये बहुत महंगी होती है, पर फिर भी डॉक्टर के कहने पर फैमिली वालों ने उनके हाँ करके एडवांस में 6 लाख तक रुपए भर चुके थे वो लोग, ताकि ऑपरेशन जल्द से जल्द शुरू हो जाए। उन्होंने एडवांस भी पे किया, सब कुछ किया, बट जैसे वो उस पेशेंट को वहाँ पे एडमिट करा गया तब से लेके तो उनके मौत तक के डॉक्टर्स ने फैमिली वालों को कोई भी रिपोर्ट्स नहीं दी, ना ही उन्हें ऑपरेशन थिएटर के अंदर आने दिया और ना ही पेशेंट की क्या हालत है, किस सिचुएशन में अभी है, वो रिकवर हो रहे भी है या नहीं हो रहे हैं, क्या-क्या डॉक्टर्स लोग उनके साथ क्या-क्या एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं, उनके साथ ऑपरेशन हो रहा है, क्या हो रहा है, ये कुछ भी चीज़ उनके फैमिली वालों को बताई नहीं गई थी। वैसे ऑपरेशन थिएटर के अंदर जब MICS Surgery की गई थी तब ये MICS Surgery उनकी फेल हो चुकी थी। उसके बाद ही उन्होंने वहीं पे ओपन हार्ट सर्जरी करना भी शुरू कर दिया था, जहां ऑपरेशन को सिर्फ 3 से 4 घंटे की उन्होंने एक अंदाज़ा बताया था कि इतना टाइम पीरियड रहेगा, 3 से 4 घंटे में ऑपरेशन हो जाएगा, वहाँ पे उन्हें 16 घंटे लगे और उसके बाद आके वो बोलते हैं कि पेशेंट जिंदा नहीं है करके। तो फिर जब ये सब हो रहा था अंदर तो फिर उनके पेरेंट्स, उनके जो फैमिली वाले हैं, not parents, उनकी वाइफ थी एक्चुअली, तो उनकी वाइफ को क्यों ये सब इन्फॉर्म नहीं किया गया? वहाँ पे उनके फैमिली वाले जो भी मेंबर होते हैं, डॉक्टर का फर्स्ट फ़र्ज़ होता है कि ऑपरेशन अगर जो पेशेंट आया है उसके साथ हम क्या कर रहे हैं, क्या-क्या प्रोसेस रहेगी, क्या-क्या किया जाएगा, ये सारी चीज़ें सबसे पहले उनके फैमिली वालों को बताना ये सबसे ज़रूरी चीज़ होता है। बट यहाँ पे डॉक्टर ने वो निग्लिजेंस किया, उन्होंने लाइक उनका बस ऑपरेशन थिएटर में उन, वो लोग क्या कर रहे हैं बस उन्होंने उस पर ध्यान दिया और वो भी फेल हो गया, और जिसके चलते ऐसी निग्लिजेंस की वजह से उस पर्सन की डेथ हो गई। अब जनार्दन रेड्डी की वाइफ यानी कि के वसुमती ने इस हॉस्पिटल वालों पे केस किया है कि उनके हस्बैंड की ऑन टेबल यानी कि ऑन ऑपरेशन टेबल उनकी मौत हो गई और डॉक्टर्स ने उन्हें कोई भी चीज़ की इंफॉर्मेशन नहीं दी। अब इसके चलते इस हॉस्पिटल वालों को के वसुमती को 15 लाख रुपए देने पड़ेंगे, इसलिए क्योंकि उन्होंने जो निग्लिजेंस की है, उनकी जो गलती है, उस गलती के बदले उन्हें ये 15 लाख रुपए अब भरने पड़ेंगे। अब इसके चलते इस हॉस्पिटल के रेपुटेशन पे भी कुछ धब्बे लगे हैं। तो ऐसे ही कुछ न्यूज़ हमेशा जानते रहने के लिए ज़रूर देखते रहे Eha National और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।